आज हम लोग आपकी कक्षा बारह में कवि जगन्नाथ दास रत्नाकर जी द्वारा रचित गंगावतरण के चौथे पद्यांश का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और काव्य सौंदर्य लिखना सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग इस पद्यांश में जितने भी शब्द आए हुए हैं, पहले इन सभी शब्दों का सरल अर्थ जानेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस पद्यांश में आए हुए सभी शब्दों का सरल अर्थ देख लेते हैं। कबहू, कबहू माने कभी, कबहू माने कभी। सु, सु माने सुंदर, सु माने सुंदर। धार, धार माने धारा, धार माने धारा। तो जब दोनों को एक साथ लेंगे सुधार तो हो जाएगा सुंदर धारा, लेकिन हम लोग कहेंगे गंगा की सुंदर धारा, गंगा की सुंदर धारा। अपार वेग, देखिए अपार वेग माने अत्यधिक वेग से या अत्यधिक गति से, जो भी आपको अच्छा लगे एक लेके व्याख्या कर लीजिए। नीचे कौ, नीचे कौ मतलब नीचे की ओर, नीचे कौ माने नीचे की ओर। धावय, धावय माने दौड़ती हुई, धावय माने दौड़ती हुई। हर हराती, देखिए हर हराती माने हर हराती हुई या हर हर की ध्वनि करती हुई, हर हर की ध्वनि करती हुई। दो में से जो भी आपको अच्छा लगे एक लेकर के व्याख्या कर लीजिए। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए आपको पता है कि जब पानी तेज गति से बहता है तो वो हर हर की ध्वनि करता है, हर हराता है। तो यहाँ पर गंगा की धारा के लिए आया है कि जब गंगा की धारा तेज गति से चलती है तो हर हर की ध्वनि करती है, हर हराती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। लहराती, लहराती माने लहराती हुई, लहराती माने लहराती हुई। सहस, सहस माने हजार, सहस माने हजार। जोजन, देखिए जोजन माने योजन, जोजन माने योजन। यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए, प्राचीन काल में जब दूरी का मात्रक किलोमीटर मीटर इसका ज्ञान नहीं था तो दूरी को जो है योजन में मापा जाता था। तो ये दूरी मापने का एक मात्रक है। यदि आपने हनुमान चालीसा कभी सुनी होगी, पढ़ी होगी, तो वहाँ पर एक जगह आया है युग सहस्त्र योजन पर भानु, योजन पर भानु। ठीक है, तो योजन एक मात्रक है दूरी मापने का।
चली आवे, चली आवे मतलब चली आ रही है, चली आवे मतलब चली आ रही है। मनु, मनु माने मानो, मनु माने मानो। विधि, विधि माने ब्रह्मा, जो भगवान ब्रह्मा है तो उन्हीं के लिए आया है ब्रह्मा। चतुर सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब हम लोग विधि चतुर एक साथ कहेंगे ना तो इसका अर्थ हो जाएगा ब्रह्मा रूपी चतुर किसान। ध्यान रहे, विधि चतुर माने ब्रह्मा रूपी चतुर किसान। पवन, पवन माने पवन, यानी कि वायु, हवा, जो भी आपको अच्छा लगे एक लेकर व्याख्या कर लीजिए। निज मन कौ, देखिए निज माने अपना, अपने, अपनी तीनों होता है। अब वाक्य हमारा जैसा मांगेगा। मन सरल है और कौ माने की, कौ माने की, तो तीनों को एक साथ कहेंगे निज मन कौ, तो आप कह सकते हैं अपने मन की या अपने मन के अनुकूल, अपने मन की या अपने मन के अनुकूल, ठीक है। चलिए पावत, पावत माने पाकर, पावत मतलब पाकर। पुण्य खेती, देखिए पुण्य खेती माने पुण्य रूपी खेती, पुण्य रूपी खेती। जो ब्रह्मा किसान है वो पुण्यों की खेती कर रहे हैं, तो पुण्य रूपी खेती। उत्पन्न सरल है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको पैदा भी कह सकते हैं, उत्पन्न भी कह सकते हैं। हीर की मतलब हीरे की, हीर की मतलब हीरे की, जो हीरा अमूल्य धातु होता है तो हीरे की। राशि, राशि माने होता है ढेर, राशि माने ढेर, या आप सामान भी कह सकते हैं, कोई चीज़ की राशि, कोई चीज़ का सामान, हीरे का ढेर, ठीक है। उसावत, देखिए उसावत का मतलब होता है ओसाना, ओसाना। यदि आप गांव से संबंध रखते होंगे तो आपको पता होगा जब किसान अपनी फसल काटता है तो उसकी आना, उसका जो अनाज होता है उसमें भूसा रहता है, तमाम चीज़ें खरपतवार होते हैं, तो वो हवा में उसको ओसाता है तो जो भूसा होता है वो दूर चला जाता है और, और, और अनाज उसको एक जगह मिल जाता है, तो जो ओसाता है वही यहाँ पर है ओसावत, ठीक है, उसावत ओसाना। तो सभी शब्दों का सरल अर्थ हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोगों को इस पद्यांश की व्याख्या सीखनी है, लेकिन इसकी व्याख्या को सीखने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसका संदर्भ और प्रसंग लिख लेते हैं, क्योंकि संदर्भ और प्रसंग को भी प्रश्न बना के पूछ लेता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग संदर्भ लिख लेते हैं। तो आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित गंगावतरण शीर्षक से उद्धृत है। इसके रचयिता श्री जगन्नाथ दास रत्नाकर जी हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा।
चलिए अब हम लोग इसका प्रसंग लिख लेते हैं। तो आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने आकाश से धरती पर उतरती हुई गंगा की तीव्र धारा का तथा ब्रह्मा का एक चतुर किसान के रूप में बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखते हैं। तो कवि कहते हैं, कबहू सुधार अपार वेग नीचे कौ धावै, हर हराती लहराती सहस जोजन चली आवै। प्रस्तुत पद्यांश में कवि रत्नाकर जी कहते हैं कि, अब आ जाइए पद्यांश पर, कहते हैं कि कभी, कबहू कभी गंगा की सुंदर धारा, सुधार गंगा की सुंदर धारा अत्यधिक तीव्र वेग से, अपार वेग अत्यधिक तीव्र वेग से नीचे की ओर, नीचे कहो नीचे की ओर दौड़ती हुई, धावे दौड़ती हुई, कामा कामा लगाएंगे, कामा दौड़ती हुई, कामा हर हर की ध्वनि करती हुई, हर हरात हर हर की ध्वनि करती हुई और लहराती हुई, लहराती और लहराती हुई हजार योजन तक, सहस योजन हजार योजन तक बढ़ती चली आ रही है, चली आवे बढ़ती चली आ रही है और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से दोनों लाइन की व्याख्या को सीखते हैं। तो देखिए मैंने कहा कि सबसे पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके थोड़ा सा लिख लेंगे। क्या लिखेंगे एक बार फिर से सुन लीजिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवि रत्नाकर जी कहते हैं कि, अब आ जाइए पद्यांश पर, कहते हैं कि कभी गंगा की सुंदर धारा अत्यधिक तीव्र वेग से नीचे की ओर दौड़ती हुई, कामा हर हर की ध्वनि करती हुई और लहराती हुई हजार योजन तक बढ़ती चली आ रही है और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखते हैं।
मनु विधि चतुर पवन निज मन कौ पावत, पुण्य खेती उत्पन्न हीर की राशि उसावत। बहुत ही सरल लाइन है, लेकिन भाव के अनुसार फिर थोड़ा सा पहले अपनी तरफ से जोड़ के लिखेंगे। क्या लिखेंगे ध्यान से सुनिए। आगे कवि रत्नाकर जी कहते हैं कि गंगा की धारा से पृथ्वी पर गिरती हुई जल की बूंदों को देखकर ऐसा प्रतीत होता है। अब आ जाइए लाइन पर। ऐसा प्रतीत होता है मानो, मन मानो, ऐसा प्रतीत होता है मानो ब्रह्मा रूपी चतुर किसान, विधि चतुर ब्रह्मा रूपी चतुर किसान अपने मन के अनुकूल, निज मन को अपने मन के अनुकूल वायु को, पवन वायु को पाकर, पावत पाकर, वायु को पाकर अपनी पुण्य की खेती से उत्पन्न, पुण्य खेती, पुण्य की खेती से उत्पन्न हीरे की फसल की राशि को, हीर की, हीरे की फसल की राशि को, या आप कह सकते हैं ढेर को उसा रहे हैं, उसावत उसा रहे हैं, और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से दोनों लाइन की व्याख्या को सीखते हैं। तो मैंने कहा कि थोड़ा सा भाव के अनुसार अपने से जोड़ के लिखेंगे। क्या लिखेंगे एक बार फिर से सुन लीजिए। आगे कवि रत्नाकर जी कहते हैं कि गंगा की धारा से पृथ्वी पर गिरती हुई जल की बूंदों को देखकर ऐसा प्रतीत होता है। अब आ जाइए लाइन पर। ऐसा प्रतीत होता है मानो ब्रह्मा रूपी चतुर किसान अपने मन के अनुकूल वायु को पाकर अपनी पुण्य रूपी खेती से उत्पन्न हीरे की फसल की राशि को उसा रहे हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा इसका काव्य सौंदर्य भी देख लेते हैं, क्योंकि काव्य सौंदर्य से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए, यदि रस की बात करें तो इस पद्यांश में शांत रस है, ठीक है। यदि छंद की बात करें तो ये जो पद्यांश है ये रोला छंद पर आधारित है। यदि अलंकार देखा जाए तो इस पद्यांश में अनुप्रास, उत्प्रेक्षा और रूपक, ये तीन मुख्य अलंकार हैं। ये तीनों अलंकार कहाँ पर हैं, चलिए हम लोग थोड़ा सा पद्यांश पर चल करके देख लेते हैं, तो भूलेगा नहीं।
देखिए, जब आप यहाँ देखते हैं हरहराती लहराती, तो त वर्ण की पुनरावृत्ति है, यहाँ पर भी त वर्ण की पुनरावृत्ति है, तो दोनों शब्दों के अंत में त आया है, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। एक हो गया। अब दूसरा देखिए, यहाँ पे मनुष्य शब्द आया है, तो आपको पता है कि जहाँ पर मानो, मनु, मनहु, जानो, जनु, जनहु, ज्यों ये शब्द आए रहते हैं तो वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, तो यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। दो हो गया। तीसरा देखते हैं। देखिए, जब यहाँ पर हम लोगों ने व्याख्या की थी तो हम लोगों ने कहा था ब्रह्मा रूपी चतुर किसान, ब्रह्मा रूपी चतुर किसान, तो रूपक अलंकार। पुण्य रूपी खेती, पुण्य रूपी खेती रूपक अलंकार। ठीक है, तीनों हो गया। चलिए आगे देखते हैं। यदि हम लोग इस पद्यांश के भाषा की बात करें तो इसकी जो भाषा है वो ब्रज भाषा है। ठीक है, शैली इसकी प्रबंध है, गुण इसमें प्रसाद है, और यदि शब्द शक्ति की बात करें तो शब्द शक्ति इसमें लक्षणा है।